कोई लांचल दनबाद में इन दिनों अपरादी बेलगाम हो गए हैं जिले के बिबीन इलाकों से लगतार गोली और बम चलने की खबरे लगतार आ रही है ऐसा लग रहा है मानो अपरादी पर से पुलीस का खौफ खत्म हो गया है ऐसा ही एक मामला फिर से बेंक मोट थाना छेतर में देखने को मिला जहां तीन लोगों को गोली मार दी गई गटना के संबंद में बताया जाता है कि आपसी बिवात के कारण रिकावरी एजेंट उपेंद्र सिंग ने अपने ही परिवार के तीन सदस्यों को गोली मार दी तीनों घायल वेक्टियों को सबसे पहले पीमसीच धनबार लाया गया जहां पर दो गंभीर घायलों को बेहतर इलाज के लिए दूसरी जगा रेफर कर दिया गया है वहीं घटना के बाद से रिकावरी एजेंट उपेंद्र सिंग फरार है बीते कुछ दिनों से लगतार जीले के बिभिन इलाकों से गोली बारी और बम बाजी की खबरे आ रही है जीले में अपराधी बेलगाम हो गए हैं फिलहाल गोली बारी की घटना के बाद पुलीस पूरे मामले की चानवीर में जुटी हुई है तो फिलहाल वो खरा रहे हैं रफ्तारी के पुछिश की जा रही है तो निकला को है चानवीर में पुलीस पुलीस तो उन दोनों को रेफर कर गिया है से यहां परिक की मैं रही ही हमको ने बताए लिकीन बाहरी लाज की टेता है तो पाले से भी ऐसके खिलाब कही खाई अंगे ठंद बहीं मुथा से जाहां बहीं का है पैले सी शी लगा वारी में सभाई ठंद पीजए ना हूज की पुलीस जाए घर की अन दोग है खाक्या आपको देखने से का हमको बताना पड़े गई तर्ची है किनको किनको गोली लगा है मम्मी को लगा है मम्मी सिरियस है आपको भाई है आपको भी लगा है भी आपको बोल ढुख भी लिखिए करना के जूट बोल रहे हम लो का पहुत सबूत है अभी पोलिस घरफ भाहर है नहीं पकड़ाये गई अभी पकड़ेगाई नहीं कि देख पुचिया नहीं कि आरे है कि आरे ह है